नमस्कार, मैं विश्वरूपा रथ उदय इंडिया के डिजिटल बुलेटिन में आपका स्वागत करती हूँ। शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। बीजेपी से निलंबित विधायक टी राजा द्वारा इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद पर दिए बयान पर लगातार विवाद जारी है। टी राजा के विरोध में जमकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, जिसके बाद कंचनबाग पुलिस ने नारेबाजी और प्रदर्शन कर रहे 80 प्रदर्शनकारियों को हिरासत में ले लिया है। लेकिन एआईएमआईएम सांसद असदुद्दीन ओवैसी और अकबरुद्दीन ओवैसी के दखल के बाद इन्हें छोड़ दिया गया। हालाँकि तेलंगाना के गृह मंत्री मोहम्मद अली ने कहा है कि सरकार कानून और व्यवस्था से कोई समझौता नहीं करेगा और जो भी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुँचाने की कोशिश करेगा उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उधर टी राजा के खिलाफ विरोध करने के लिए कट्टरपंथी लोग बच्चों का उपयोग कर रहे हैं। इन बच्चों से हिंसक नारे लगवाए जा रहे हैं, जिसे देखते हुए राष्ट्रीय बाल अधिकार आयोग ने सख्ती दिखाई है। बाल आयोग ने हैदराबाद पुलिस को एक पत्र लिखकर कहा है कि बच्चों का राजनीतिक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके लिए जिम्मेदार लोगों पर कार्रवाई की जानी चाहिए। और अब बात करते हैं यूपी की राजनीति की। यूपी में भाजपा का अध्यक्ष बदल गया है। भूपेंद्र सिंह चौधरी को नया अध्यक्ष बनाया गया है। वह योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं। भूपेंद्र चौधरी ने बुधवार को दिल्ली में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की थी। भूपेंद्र चौधरी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाट समुदाय से आते हैं। वह सीएम योगी के पहले कार्यकाल में भी मंत्री बनाए गए थे। चौधरी को संगठन के लिए काम करने का पुराना अनुभव है। वह विश्व हिंदू परिषद से जुड़ रहे हैं, जुड़े रहे हैं। साल उन्नीस सौ इक्यानबे में उन्होंने भाजपा की सदस्यता ली थी, जिसके बाद वह लगातार बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं। भूपेंद्र सिंह ने किसान आंदोलन के बाद नाराज जाट समुदाय को मनाया और उन्हें भाजपा के पक्ष में वोट देने के लिए तैयार किया, जिसकी वजह से योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भाजपा को अच्छी सफलता मिली। भूपेंद्र सिंह चौधरी जैसे मजबूत जाट नेता को प्रदेश अध्यक्ष बनाकर भाजपा ने बड़ा दांव खेला है। इसका फायदा साल 2024 के लोकसभा चुनाव में होगा। अब करते हैं झारखंड की राजनीति की बात।
झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की कुर्सी पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। चुनाव आयोग ने उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द करने की सिफारिश राज्यपाल को भेजी है, जिसके बाद हेमंत सोरेन को मुख्यमंत्री पद गंवाना पड़ सकता है। इस बीच हेमंत ने अपनी पार्टी झार झारखंड मुक्ति मोर्चा के सभी विधायकों और सांसदों को रांची बुलाया है। हेमंत सोरेन पर आरोप है कि खुद मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने अपने नाम पर एक खनन लीज का पट्टा हासिल किया था, जिसके बारे में पता चलने पर हंगामा शुरू हो गया था। चुनाव आयोग ने इस, इसे ऑफ़िस ऑफ़ प्रॉफिट का मामला माना था, जिसके बाद उनकी सदन की सदस्यता खतरे में पड़ गई है। हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता जाएगी या रहेगी, इस पर राज्यपाल का राज्यपाल को फैसला लेना है। सूत्रों का कहना है कि भारत निर्वाचन आयोग ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खनन पट्टा मामले में अपना मंतव्य राजभवन को भेज दिया है। राजभवन सूत्रों का कहना है कि राज्यपाल दोपहर करीब डेढ़ बजे दिल्ली से वापस रांची लौटेंगे। राज्यपाल रमेश बैस पिछले तीन दिनों से दिल्ली में थे और उनकी यात्रा को निजी दौरा बताया गया था। राज्यपाल के रांची वापस लौटने के बाद ही चुनाव आयोग की ओर से भेजी गई सीलबंद रिपोर्ट को खोला जाएगा। राज्यपाल रमेश मुर्मू दिल्ली से रांची पहुँचे। एयरपोर्ट से बाहर पत्रकारों से बातचीत में अभी सिर्फ़ इतना ही कहा है कि चुनाव आयोग से प्राप्त सील बंद लिफाफे की रिपोर्ट में अभी उन्होंने पढ़ा नहीं है। पढ़ने के बाद ही वह कुछ बता पाएँगे। इतना ही कहकर राजभवन की ओर निकल गए। चुनाव आयोग का पत्र राजभवन को प्राप्त हो जाने की सूचना पर झारखंड में राजनीतिक हलचल बढ़ गई है। उधर बीजेपी के गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट पर दावा किया है कि चुनाव आयोग ने राजभवन को अपनी रिपोर्ट भेजकर हेमंत सोरेन की सदस्यता रद्द करने की सिफारिश कर चुका है। ऐसे में हर किसी के जहन में यही सवाल है कि अगर हेमंत सोरेन को अपनी विधायकी गंवानी पड़ती है तो उनके पास और क्या विकल्प है? और अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। कश्मीर में बारामूला ज़िले के उड़ी में घुसपैठ की कोशिश करते हुए तीन आतंकियों को ढेर कर दिया गया है। आतंकियों का यह गुट गुलाम कश्मीर के कमालकोट से भारतीय इलाके में घुसने की कोशिश कर रहा था। सीमा पार से हो रही घुसपैठ को देखते हुए इलाके में तलाशी अभियान कर दिया गया है।
सेना ने बताया है कि नौशेरा में लांग क्षेत्र के पुखरनी गाँव में भी आतंकियों ने घुसपैठ की कोशिश की थी, लेकिन एक एक आतंकी का पांव बारूदी सुरंग पर पड़ने से धमाका हो गया है, जिसकी वजह से जवान अलर्ट हो गए। उनकी गोलाबारी में दो आतंकी मारे गए, जबकि बाकी भा, भाग खड़े हुए। नौशेरे के ही सेर मकड़ी इलाके से लश्कर ए तैयबा का प्रशिक्षित गाइड और फिदायीन आतंका तबारक रविवार को पकड़ा गया था। वही पाकिस्तानी सेना की इंटेलिजेंस यूनिट के लिए काम करता था। तबारक हुसैन की उम्र 22 साल है। उसे पिछले छह वर्षों में दूसरी बार घुसपैठ करते पकड़ा गया है। तबारक ने खुलासा किया है कि उसे पाकिस्तानी सेना के कर्नल यूनुस चौधरी ने ट्रेनिंग दी थी। उसको तीस हजार रुपए देकर भारतीय सेना पर फिदायीन हमला करने के लिए भेजा गया। वह पाक अधिकृत कश्मीर के कोटली में सब्जगोट गाँव का रहने वाला है। और अब खबर रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया कार्यक्रम की। भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत आईएनएस विक्रांत पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया है। इसे 2 सितंबर को भारतीय नौसेना में शामिल कर लिया जाएगा, जिसके बाद हमारी नौसेना का समुद्री ताकत कई गुना बढ़ जाएगी। भारतीय नौसेना के उप प्रमुख vice admiral S N Ghormade ने बताया है कि इसके उपकरणों का निर्माण देश के 18 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में हुआ है, जिनमें अंबाला, दमन, कोलकाता, जलंधर, कोटा, पुणे और नई दिल्ली शामिल है। यह पूरी तरह स्वदेशी जहाज है। 2 सितंबर को 2 सितंबर को इसके जलावत जलावतरण कार्यक्रम में पीएम मोदी भी उपस्थित रहेंगे। एडमिरल घोरमडे ने बताया है कि हिंद महासागर क्षेत्र में हमें अपनी ताकत को इस स्तर तक ले जाना चाहिए कि दुश्मनों को अब बेहतरी से मुकाबला किया जा सके। इसी उद्देश्य के साथ आईएनएस विक्रांत का निर्माण किया गया है। आईएनएस विक्रांत को बेहद कम समय में बनाकर तैयार कर दिया गया है। मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव को होश आ गया है। उनके लिए पूरे देश में लोग प्रार्थना कर रहे थे। राजू श्रीवास्तव के एक दोस्त ने बताया कि वह रात में तीन बजे सोए हुए थे। तभी राजू श्रीवास्तव के साले आशीष श्रीवास्तव जी ने कॉल करके बताया कि राजू को होश आ गया है। हालाँकि राजू अभी बेहद कमजोर हैं। वह पिछले पंद्रह दिनों से अस्पताल में इलाज कर रहे हैं। राजू श्रीवास्तव की हालत बेहद नाजुक थी। डॉक्टरों ने एक बार तो उन्हें ब्रेन डेड तक बता दिया था, लेकिन अब वह बोल पा रहे हैं। राजू को 10 अगस्त को दिल का दौरा पड़ा था, जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए दिल्ली के एम्स में भर्ती कराया गया था। राजू पिछले पंद्रह दिनों से वेंटिलेटर पर थे।
आज सुबह होश में आने के बाद उनकी पत्नी ने जब राजू से पूछा था कि उनकी हालत कैसी है, तब राजू ने कराहते हुए जवाब दिया था कि हाँ, अब मैं ठीक हूँ। राजू की आवाज़ सुनकर उनके दोस्त और फैंस खुशी से झूम उठे। भारत ने अफगानिस्तान में अपना दूतावास फिर से खोल दिया। वहाँ तालिबान का शासन होने के बाद भारत ने अपना दूतावास बंद कर दिया था। काबुल के भारतीय दूतावास में 60 से 70 अधिकारियों और कर्मचारियों की टीम तैनात की गई है, जिसे भारतीय विदेश सेवा के एक वरिष्ठ अधिकारी के नेतृत्व में तैनात किया गया है। जून के महीने में भारत ने अपने दूतावास की खोज खबर लेने के लिए एक तकनीकी टीम भेजी थी। हालाँकि भारत सरकार ने आधिकारिक रूप से तालिबान की सरकार के साथ राजनयिक संबंध स्थापित नहीं किया है। काबुल में चीन, रूस, ईरान, यूरोपीय संघ और अधिकांश मध्य मध्य एशियाई देशों ने अपने दूतावासों को खोल दिया है, जिसके बाद भारत ने अपना दूतावास खोला। चीन और पाकिस्तान लगातार अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के साथ मिलकर वहाँ अपनी पकड़ मजबूत बना रहे हैं, जिसके बाद भारत के लिए भी दूतावास खोलना जरूरी हो गया। अफगानिस्तान में नागरिक सेवाओं में बड़ा में भारत ने बड़ा निवेश किया है, जिसकी सुरक्षा के लिए भारतीय प्रतिनिधियों का काबुल में होना जरूरी था। यही कारण है कि भारत ने अफगानिस्तान में अपना दूतावास फिर से खोला। व्हाट्सएप और फेसबुक ने दिल्ली हाईकोर्ट में सीसीआई जाँच पर रोक लगाने के लिए याचिका दायर की थी, लेकिन उनकी याचिका खारिज हो गई। व्हाट्सएप और उसकी पेरेंट कंपनी मेटा की नई privacy policy competition commission of India जाँच कर रही थी, जिसके खिलाफ व्हाट्सएप ने दिल्ली हाईकोर्ट का रुख किया था। पिछले साल जनवरी में व्हाट्सएप नई प्राइवेसी पॉलिसी लेकर आया था, जिसमें कहा गया था कि जो भी इस नई पॉलिसी को स्वीकार नहीं करेगा उसे व्हाट्सएप चलाने में मुश्किल आएगी। इसके बाद सीसीआई यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने प्राइवेसी पॉलिसी पर सुरक्षा चिंताओं का हवाला देते हुए जाँच शुरू की थी। सीसीआई ने कहा है कि वह सोशल मीडिया मार्केट में दबदबा बना चुकी व्हाट्सएप और फेसबुक के डेटा को लेकर जाँच कर रहा है। इस जाँच में पता लगाया जा रहा है कि कंपनियों कंपनियाँ यूजर्स का कितना यूजर्स का कितना डेटा कलेक्शन कर रही है। उदय इंडिया डिजिटल बुलेटिन के में आज इतना ही। जय हिंद।